चैनल को सस्क्राइब करके बैल आइकोन जरूर दबाए ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचीज़ है आज हम बनाने जा रहे हैं चटपट बनने वाला पनीर दो प्याजा वीडियो सुरू करने से पहले आप सबसे निवेदन हैं कि अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक कीजिए शेयर कीजिए और आपकी अपनी चैनल को क्वीट माही को सस्क्राइब कीजिए सबसे पहले एक पेन में डाल दीजे थोड़ा सा बटर और थोड़ा सा ओइल फिर उसमें डाल दीजे हमारा ये सौफ्ट सा पनीर फिर उसमें डाल दीजे नमक मिर्ची और थोरी सी हल्दी और धन्या पाउडर डाल के बस उसे दो मिनिट फ्राइ करके निकाल देना है सारा पनीर को हमें ज्यादा भुनना नहीं है बस दो मिनिट फ्राय किया और उसी ओयल में डालने हैं ओनियन और कैपसी कम उसको ऐसे हमने बड़े बड़े पीस काट दिये हैं और इसे अच्छी सिर्फ दो मिनिट तक गुमाना है कि इसका कच्छापन है वो सारा निकल जाए ब हमने दो बड़े प्यास को एकटम बारी कट करके डाल दिया था इस देश पर आप चाहे तो सुके घरम मसाले भी डाल सकते हैं पर हमने नहीं डाले हैं अब उसमें डालना है बारी कटा हुआ जिंजर गालिक और ग्रीन चिली इससे एकटम अच्छा सा क्रिस्पी नेस आता ह फिर उसमें डाल दीजे सुके मसाले नमक, मिल्ची, हल्दी, धनिया पाउडर और ब्लेक पेपर पाउडर और गरम मसाला बस फिर इस स्टफिंग को अच्छे से बुनना है देखिए हमारा मसाला रेडी है ना फिर उसमें डाल दीजे टमाटर की पेस्ट इसमें भी हमने दो बड़े टमाटर लिये है उसको बारी क्रस कर लिया था और देखिए इसे दो मिनित तक बुनने के बाद एकदम अच्छे से ओयल निकल के आ गया है मतलब हमारी ग्रेवी रेडी है अब यहां पे आप डाल सकते हैं दो बड़े चमच मलाई के आप हैवी क्रीम भी डाल सकते ह सबजी में इकदम बड़ी आसा टेस्चर आ सकता है अब उस टाइम पे डाल दीजे हमारी बुनी हुई सबजियां मतलब पनीर कैपसी कम और ओनियन बस इसे अच्छे से मिला दीजिये देखिए रेडी है ना होटल जैसा ही इकदम बड़ी आसा घर पे ही इजी ली सबजिया बन जाए तो क्यों बाहर जाना और गर पे ही जब सबजी समझ में ना है क्या बना है तो बस ऐसे ही बना सकते हैं हमने थोड़ा सा पानी डाला है ताकि मसाले और अच्छे से पक जाए बस देखिए ज़्यादा भी हमें इसे पतला नहीं रखना है और एकदम सुका भी नहीं अगर ये रेसे भी आपको पसंद आई हो तो लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिएगा